राजस्थान में चुनावी शोर है, कॉंग्रेस की गारंटियू पर जोर है, लेकिन इसी बीच दल बदली का दौर है, कोई बीजेपी का कमल खिला रहा है, तो कोई हाथ को मजबूत कर रहा है। शनिवार को राजस्थान में कॉंग्रेस को बड़ा जटका लग गया, पूर्र मेयर जोतिक खंडिलवार समेथ पार्टी के तीन सीनियर नेताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया, बीजेपी प्रदेश जक्ष स्रीपी जोशी, प्रभारी अरुन सिंग ने पठका पहनाया और पार्टी के सदस्ता दिलाई, जोतिक खंडिलवार का स्वागत किया और कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साथा आपने महंगई रोकने की गेरंटी दी थी, उसका क्या हुआ, आदेश बर में आफी के माध्यम से प्रदेश की जनता देख रही है कि महंगई में पूरे देश में सिर्ष्प कोई प्रदेश आ गया तो राजस्तान है, इसलिए लोगों ने उनकी गेरंटी मानना बंद कर दिया, अब गेरंटी है तो नरंद्र मोदी जी की और वो ही विश्वास करके ये सब आज भारती जनता पार्टी की सुदसा ग्रण कर रहे हैं, सरकार में बैठे नुमाइंदे, अलग अलग प्रकार से सरकारी एहलकार निर्वाचन को प्रभावित करने की कोशिस कर रहे हैं, इडी के वुरुद में जिस प्रकार पहली बार हल चल देख रहे हैं, उससे में हल चल नहीं जो कलाम कोचिंग इस्ट्यूट के नामजद किया गया था, मैंने एक करोड़ पिछत्र लाख रवेरिश्पत दी, यह सारी बातें सिद्ध कर रहे हैं, इडी जो जो जिस प्रकार नौजवानों के अर्मानों को लूटा गया, जब उसका परदाफास कर रहे हैं, तो इस प्रकार की बासा का इस्तमाल कर रहे है यह बात तो सपस्ट है, अब पूरे देश में सपस्ट है कि गहलोज सरकार जाने वाली है, भारती जन्ता पाइड़ी किकल बिजय ही निए, इतिहासिक बिजय इस बार होने वाली है, और महिला अत्याचार, पेपर लीग, किसानों को करद में डालने वाली यह गहलोज सरकार जाते जाते घहलोज को यह भी निसमंझ हा रहा है कि किन सब्दों का उपयोग करें कुछ दिन पहले उने ने जुटीसिरी के वारे अब सब्द का उपयोग किया फिर माफी मागा अब जाकर के सरकारी कर्मचारी हैं उनको अब इस परस दरसाता है कि कांग्रेस ने के मुक्मंदी गहलो जी में हतासा ब्याप्त है हार के हतासा के कालड इस प्रकार से बक्तब दे रहे इसके अलाबा तारा नगर से पूर विधायक और कांग्रेस के दिगज नीता रहे चंदनमल वैध्धे की बेटे चंदर शेखर वैध्धे, पूर विधायक, नंदलाल पूनिया और जोतपुर युनिवरसिटी के पूर्व छातरसंग अध्यक्ष रविंदर सिंग भाटी ने भी बिजेपी का दामन थाम लिया बिजेपी में शामिल होने की बाद जोतिक खंडेलवान ने कॉंग्रेस पर कारेकरताओं के अनदेखी कारोप लगाया और पियमोदी की जमकर तारिफ की लगातार निश्टा पूरवक पार्टी के कारेकरता जो निश्टा से पार्टी की मजबूती के लिए काम करते हैं किसी व्यक्ति विशेश के लिए नहीं बलकि पार्टी की मजबूती के लिए काम करते हैं उन कारेकरताओं की अंदेखी होती है उन कारेकरताओं की उपेक्षा होती है उन कारेकरताओं की कद्र नहीं होती है बलकि कहीने का अपमान सहयन करना पड़ता है जोती खंडिलवार जैपूर में कॉंग्रेस का प्रामुक महिला चेहरा रही है जैपूर की मेर रहने के साथ लोगसभा चुनाव लड़ चुकी है वे सचिन पाइलेट खेमे में थी किशन पोल सीट से टिकेट की दाविदारी की थी बीजेपी ने अभी किशन पोल और हवा महल सुमिद्वारों का एलान नहीं किया है ऐसे में कयास लगाये जा रहे हैं कि बीजेपी उने किशन पोल या हवा महल से टिकेट दे सकती है चुनावी सीजन में नेताओं का दल बदल का दौल लगातार जारी है हाल ही में प्रियंका गांधी की जुनजुनू की रेली में बिजेपिस से नाराच नेता विकास चोधरी और धोलपुर से विधायक शोभर आनि कुश्वाहा ने कॉंग्रिस का हाथ थाम लिया था ऐसे में जाहिर है जब तक दोरो पार्टिय सभी दोस्तों सीटों पर उमिद्वार की घोश्णा नहीं कर देती तब तक ऐसे ही तस्विरे देखने को मिलती रहेगी ब्यूरो रिपोर्ट सच बेधड़क